NORTHEAST UNITED FC का बेस्ट प्लेइंग इलेवन क्या हो सकते हैं ISL सीजन नाइन में, ये एक हमेशा से ही हाई डिमांडिंग टॉपिक रहा है। एटलीस्ट डेढ़ महीने से इस टॉपिक को लेकर भर भर के कमेंट आ रहा था। लेकिन स्क्वाड कंप्लीट होने से पहले मैं प्लेइंग इलेवन कैसे गेस कर सकता हूँ, है ना। और यहाँ पर अब NORTHEAST UNITED FC का टीम बिल्डअप प्रोसेस जब टोटली पूरा हो चुका है तो अब हम लोग इनका बेस्ट स्टार्टिंग लाइनअप बना सकते हैं। तो first of all four three three का फॉर्मेशन में गोलकीपिंग पोजीशन पर पहला चॉइस अरिंदम भट्टाचार्य से अच्छा और कौन हो सकते हैं। बहुत ही एक्सपीरियंस गोलकीपर है। अमरिंदर सिंह और गुरप्रीत के बाद थर्ड हाईएस्ट क्लीन शीट इन्होंने ही क्लेम किया है ISL में। हालांकि लास्ट ईयर ज़्यादा मैचेस नहीं खेला, लेकिन उससे पहले दो सीजन एटीके और एटीके मोहन बागान के लिए अरिंदम का एक गोल्डन एरा था, जहां इन्होंने गोल्डन ग्लव भी जीता है। बैक फोर पर सेंट्रल डिफेंस में गौरव बोरा के साथ होंगे माइकल जैकोबसन एंड यहाँ पर एरोन एवांस भी एक अच्छा विकल्प है। एशियन फुटबॉल के अंदर इनका ह्यूज एक्सपीरियंस है, टैकलिंग में भी माहिर है। हाल ही में ट्राउ एफसी के खिलाफ फ्रेंडली मैच में इन्होंने एक गोल भी स्कोर किया था। राइट बैक में जो जोहरलियाना और लेफ्ट बैक पर होंगे प्रभात लाकरा, लेकिन उस पोजीशन में गुरजिंदर कुमार भी एक बेटर ऑप्शन हो सकते हैं। दोनों ही बहुत ही डिस्ट्रक्टिव डिफेंडर है। मिडफील्ड में होल्डिंग रोल पर जॉन गजातनागा, जिनके पास एक्सपीरियंस बहुत है, बीच मैदान में गेम को कंट्रोल कर सकते हैं और ये अटैक के साथ डिफेंस में भी अच्छा कंट्रीब्यूशन प्रोवाइड करते हैं। एंड उनके साथ सेंट्रल मिडफील्ड में इमरान खान, जिनका परफॉर्मेंस अब तक NORTHEAST UNITED FC के साथ अच्छा रहा है, लेकिन प्रज्ञान गोगोई भी एक अच्छा विकल्प है। प्री सीजन में मार्को बलबुल ज्यादातर इन्हीं को खिलाया। और तीसरा मिडफील्डर का जो पोजीशन है वो हो सकते हैं छाड़ा या फिर एमिल बेनी। दोनों ही बहुत ही हाई प्रेसिंग फुटबॉल खेलते हैं, दोनों के पास गोल में शॉट लेने का एबिलिटी है। एमिल बेनी का तो लास्ट दो सीजन गोकुलम के साथ बहुत ही शानदार था। छाड़ा यानी रोचर जेला भी NORTHEAST UNITED FC के साथ काफी इंप्रेसिव रहा है। तो मार्को बलबुल इस पोजीशन पर दोनों में से किसी एक को खिला सकते हैं। एंड अटैकिंग थर्ड पर होंगे right winger Roman Filipowicz, left wing Jithin MS, जो कि काफी वर्सटाइल प्लेयर है, अटैकिंग मिडफील्ड में भी खेल सकते हैं, और as a striker Matt Derbyshire. हालांकि डर्बीशायर का भी विकल्प के रूप में सिल्वेस्टर जैसे वर्सटाइल फॉरवर्ड है, लेकिन फर्स्ट चॉइस मैट डर्बीशायर ही होंगे because of his proven goal scoring ability. अब तक जहां कहीं भी इन्होंने खेला है सफल हुआ है। तो ओवरऑल फोर थ्री थ्री का फॉर्मेशन में NORTHEAST UNITED FC का best playing eleven ISL season nine में कुछ इस तरीके का हो सकते हैं। गोल में अरिंदम, दो सेंटर बैक गौरव बोरा के साथ माइकल जैकोबसन या फिर एरोन एवांस, इन दोनों में से कोई एक। राइट बैक पर जोय जोहरलियाना और लेफ्ट बैक प्रभात लाकरा या फिर गुरजिंदर कुमार। मिडफील्ड में होल्डिंग रोल पर यॉन गजातनागा के साथ सेंट्रल मिडफील्डर इमरान खान या तो प्रज्ञान गोगोई एंड साथ में छाड़ा या फिर एमिल बेनी, इन दोनों में से कोई एक। और अटैकिंग थर्ड पर मैट डर्बीशायर के साथ दो winger Jithin MS and Romain Philippoteaux. और गाइस मार्को बलबुल अगर four to three one formation को प्रीफर करते हैं तो मिडफील्ड और अटैकिंग थर्ड पर थोड़ा बदलाव आ सकते हैं, जहां सेंट्रल और डिफेंसिव मिडफील्ड में नजर आएंगे जियोन गजातनागा के साथ इमरान खान या फिर प्रज्ञान गोगोई और attacking midfield Emil Benny and left wing पर खेलेंगे जिथिन एमएस या तो रोछार जेला। आखिर में गाइस अगर कैप्टनसी के बारे में बात करें तो अरिंदम भट्टाचार्य, माइकल जैकोबसन और मैट डर्बीशायर के साथ रोमन फिलिपिटॉक्स जैसे प्लेयर के पास कैप्टन आर्मबैंड हो सकते हैं। बाकी आपके हिसाब से NORTHEAST UNITED FC का स्टार्टिंग लाइनअप को लेकर क्या राय है वो आप लोग कमेंट बॉक्स पर दे सकते हो।
तो चलिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन, ताकि इन फ्यूचर indianfootball से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन रेगुलरली आपको हमारे इस चैनल पर जानने के लिए मिल जाए। So signing out guys and see you again in my next video.